को सुर्ण की सुरंकी मसाला सबजी इसक लिए मैंने डाइसोग्रैम तो पहले हम सुरं को काट लेते हैं अच्छे सिकलीन किया है उसे मिट्टी लगी रहती है तो उसे ऐसे छील लेते हैं फिर उसे बॉइल करेंगे सुरन के छील के निकालके उसे अच्छे से क्लीन कर लिया है अब उसे उबालने के लिए फुकर में डाल देते के टेशा साथ के अनुसर थोड़ा नमक डालेने लेमन जूस एक चमच अख जूसर शूसाई कि दो सिटी कोने तक हम उसे उबाल लेंगे कि सुरुन को इस तर से काट लेया है कि सुरुन को हम शालो प्राइब कर लेंगे तिल गरम कर लेते हैं तेल गरम होगा है, सुरुन को शालो फ्राइब करेंगे सुरं की बुष्री बाजो पोगल हमने सुनारा होने तक शालो फ्रैज कर लिया है सुरं को इस तरह से शालो फ्रैज किया है सुरं मसला बनाने के लिए आवश्चक सामगरी दो छोटे पैज स्लाइस में कटे हुए तीन बड़े चमच कदुकस किया हुआ सुकानारेल आदा चमच हल्दी पाव चमच हींग दो चमच लाल मिर्च पावडर तीन चमच गरम मसाला दो चमच रोस्टेट चना अध्रवक लसन और हरी मिर्च दालचीनी लों काली मिर्च तेजपत्ता धन जीरा और तेल हटो तेल गरम कर लेंगे उसमें खड़े मसाले डालेंगे साबट धनिया जीरा लों दाल्चिनी काली मेर्च टेजपत्ता इस अच्छी से बुण लेंगे अध्रवक लशान और सारी मेश टालेंगे इसे बने के अच्छी से पाई चालेंगे पैस का कलर सुनारा होने तब इसे बुण लेके अच्छी से पैस का कलर हलका गोल्डन प्राउन हो चुका है अब उस में कदुकस की हुआ सुखा नारेल डालेंगे इसे दो मिनाच तब धिन्याच पे बुण लेंगे अब उसमें रोस्टेट चन डालते हैं रोस्टेट चने की डाल मैंने एक मिनाट तक धिम्याच पे बुण लिया है अब सभी मसालों को निकाल लेते हैं ठंडा करने के लिए प्लेट में ठंडा होने के बाद उसे ग्रैंड कर लेंगे ग्रैंड कीवा हुआ वेस्ट बावल में निकाला है पैन में तेल गरम कर लेते हैं कि दो बड़े स्पूंच तेल गरम कर लेते हैं कि अग्रम है के बाद उसमें हींग डालते हल्दी आधाचा चामच हल्दी बादेगे लेते हैं कि गरम लेते हैं कि लाल निस पावलब कि अग्रम कर लेखे रखे लेखेगे कि अवडेशन बादेखे लेखे़गे कि पत्वाईब लेखेगे कि यहां पे रोश्टेज चन डाल का यूश्टिया है आप चाहे तो बेशन को रोश्ट करके डाल सकते हैं ताकि ग्रेवी गाड़ी बन सके अथी से स्वादा चाहता है इसका को मैंने चलाते हुए पाच मिनाट को कच्छी से बोन लिया है दिने आज के अभुश में पाने आड़ करेंगे जाओ लाने देंगे पुर्ण नहीं है तो पुबबाला ने देंगे इस इस अचे जागे अकले आगे कि उबाल आ गया है स्वाथ क्याम साथ नमक डालते हैं उसमें शालो फ्राइ किया हुआ सुरन डालेंगे उसमें मिक्स कर लेते हैं अच्छा से पाच मिनट तक ढब कर दिम्याज पर उसे पकाएंगे सुरन मसाला की सबजी तायार अपीस सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं अब इस रेसिपी को जरू ट्राइ केजिए हमारी गर्मा गरम सुरन मसाला की सबजी तयार आप इसे रोटी चपाती चावल बाजरे या जो और के रोटी के साथ खा सकते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे जरूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे पेस्बूक पेज रेसिपीस मेड़ इजी बाय साथना को ज़रूर भेट दीजिएगा वह आपको सब रेसिपीस की लिखित विदी मिलेगी धन्यवाद सब्सक्राइब करें विदीए